दोस्तों, आज हम जानेंगे Japan के बारे में। Japan एक यूनिक कंट्री है। Japan पृथ्वी पर सबसे अधिक सामाजिक और तकनीकी रूप से उन्नत राष्ट्रों में से एक है। ये अपनी विशिष्ट संस्कृति और नियमों के लिए भी पॉपुलर है। Ten interesting facts about Japan. Number one, Japan लगभग 6852 द्वीपों वाला एक द्वीप समूह है। उन सभी में से केवल चार द्वीप ही Japan के अधिकांश भूमि क्षेत्र को बनाता है। होंशू, कुशु, शिकोकू और होक्काइडो द्वीप Japan के टोटल क्षेत्रफल का 97 परसेंट हिस्सा है। टोक्यो, ओसाका और क्योटो जैसे मुख्य शहर होंशू द्वीप पर स्थित है। नंबर टू, Japan के 70 परसेंट हिस्सा जंगल और पहाड़ों से बना है, जो खेती या रहने के लिए सूटेबल नहीं है। यहाँ सौ से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है और इसका सबसे ऊंचा पर्वत प्रसिद्ध माउंट फूजी है, जिसकी ऊंचाई 3776 फीट है। नंबर थ्री, कॉन्गोगुमी दुनिया का सबसे पुराना ऑपरेटिंग बिजनेस है, जिसे पाँच सौ अठहत्तर में स्थापित किया गया था। ये मंदिरों और मंदिरों के निर्माण में माहिर है। नंबर फोर, Japan में नूडल्स को मुंह से आवाज़ करके खाने को विनम्र माना जाता है, क्योंकि उनके अनुसार ये भोजन के लिए प्रशंसा प्रदर्शित करते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो लोग आवाज़ करके नूडल्स को खाते हैं उन्हें डिश बहुत ही पसंद आए हैं। नंबर फाइव, ऑफिस में काम के बीच में सो जाने को इनकरेज किया जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इससे कार्य प्रवाह और गति में सुधार होता है। इसका मतलब यह भी है कि आप अपने जॉब के लिए समर्पित है और आपने अपनी जॉब के लिए बहुत ही मेहनत की है। नंबर सिक्स, उपहार के रूप में फल देना Japan में एक नॉर्मल बात है। स्क्वायर वाटरमेलन को सजाने के लिए खरीदा जाता है और आमतौर पर नहीं खाया जाता है। इस एक स्क्वायर वाटरमेलन के प्राइस लगभग 100 डॉलर होता है। नंबर सेवन, Japan के लोग एक दूसरे से मिलते समय हाथ नहीं मिलाते, बल्कि किसी भी व्यक्ति के सम्मान में झुक के अभिवादन करते हैं। जो जितना सम्मानित होता है उसके लिए उतना ही झुका जाता है। नंबर एट, Japan में लॉ एंड ऑर्डर एक बड़ी चीज़ है और उसे बचपन से ही सीखना महत्वपूर्ण है। यही कारण है कि बहुत सारे जापानी स्कूल अपने स्टूडेंट से टॉयलेट्स, क्लासरूम्स और स्कूल एरिया को साफ कराता है। नंबर नाइन, खुद का क्लोन होना कोई नियमित बात नहीं है, लेकिन Japan में मानव क्लोनिंग के साथ प्रयोग करना कानून के खिलाफ है और ये 2001 से लागू है। अगर कोई नियम तोड़ता हुआ पाया जाता है तो उसे 10 साल की जेल या भारी जुर्माना की सज़ा दी जाएगी। नंबर टेन, टोक्यो में लगभग 57 परसेंट लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हैं, जिससे बड़े पैमाने पर यात्रियों को संघर्ष करना पड़ता है। अगर रिकॉर्ड्स की माने तो ज़्यादातर रेलवेज 100 परसेंट से भी ज़्यादा ओवर कैपेसिटी पर काम करते हैं। इस स्थिति से निपटने के लिए शहर भीड़ भाड़ वाले समय में लोगों को ट्रेन के अंदर धकेलने के लिए ट्रांजिट पुशर भी लगाता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।